हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मैं Nabeel nawab. आज हमारा sunday qna जिसमें आपके पूछे हुए क्वेश्चंस के आंसर मैं देने की कोशिश करता हूँ। अगर किसी क्वेश्चन छूट जाता है then I am really sorry for that, लेकिन उसके लिए हम ज्यादा कुछ कर नहीं सकते क्योंकि बहुत सारे लोग हैं, आप लोग बहुत सारे क्वेश्चंस है, लेकिन ज्यादा से ज्यादा लोगों के क्वेश्चन हम यहाँ पे लेने की कोशिश करते हैं। तो क्वेश्चन पूछा है यहाँ पे रिश 66 ने, बोलते हैं कि स्पीगन मैक्स से बैटरी पैक क्या iPhone 15 को हार्म करेगा या फिर एक wired powerbank ले लूं या बैटरी पैक ले लूं जो फोन को हार्म नहीं करेगा? ऐसा कुछ भी नहीं है, कोई भी बैटरी पैक कोई भी पावर बैंक आपके फोन को हार्म नहीं करेगा अगर वो रेप्यूटेड मैन्युफैक्चरर का है, लेकिन हीट होने से फोन जो है वो उसकी बैटरी को नुकसान पहुंचता है। तो अगर आप वायरलेस वाला बैटरी पैक लगाएंगे, धूप में जाएंगे, फोन बहुत ज्यादा गर्म हो जाएगा तो उसकी बैटरी को नुकसान पहुंचेगा। सिमिलरली अगर वायर्ड बैटरी पैक भी आप लगाते हो, पावर बैंक लगाते हो, उससे भी फोन को नुकसान पहुंच सकता है अगर वो ओवर हीट हो तो। हीट दुश्मन है फोन का, ये चार्जर्स या बैटरी पैक्स नहीं। मोहम्मद अब्बास बोलते हैं कि आपको नए आईपैड में सबसे अच्छा कौन सा iPad लगा और कौन सा कलर? देखो कलर तो सबकी अपनी मर्जी होती है और प्रो वालों में तो कोई कलर का ऑप्शन है नहीं, जो पहले से होता था वही कलर का ऑप्शन है। रही बात कौन सा मुझे इंटरेस्टिंग लगा, अच्छा तो जब आएंगे iPad साथ में तब पता चलेगा, लेकिन इंटरेस्टिंग मुझे लगा iPad एयर 13 इंचेस वाला, क्योंकि कुछ नया है उसके अंदर। बाकी 12.9 इंचेस पहले तो आता ही था iPad प्रो के अंदर, तो उसके लिए मैं इतना एक्साइटेड नहीं हूँ जितना एयर के लिए हूँ। स्टूडियो पूनम का क्वेश्चन है, बोलते हैं मेरे पास iPhone 13 है और 15 प्रो लेने का विचार कर रहा हूँ, क्या सही रहेगा या कुछ और लूँ? 15 प्रो में 15 प्रो 1,13,000 रुपए में मिल रहा है, बताइए जरूर, आप सही सलाह दे सकते हो। तो iPhone 13 आपके पास है तो आप 15 भी ले सकते हो अगर आपको प्रो मॉडल की जरूरत नहीं है तो। अगर आप 13 से सेटिस्फाइड थे तो आप 15 से जो है और ज्यादा सेटिस्फाइड होंगे। प्रो 15 प्रो जो है मुझे इतना खास लगता नहीं भाई, अपनी अपनी चॉइस है बाकी सबकी। अगर लेना है तो 15 प्रो ले रहे हो तो प्रो मैक्स ले लो, उसमें बैटरी लाइफ भी आपको बहुत आउटस्टैंडिंग मिलेगी। बाकी 15 प्रो बहुत लोग पसंद भी करते हैं उसकी साइज के हिसाब से, लेकिन मैं आपकी जगह रहता और प्रो की जरूरत नहीं होती मुझे तो 15 लेना मैं ज्यादा प्रेफर करता, पैसे भी बचते मेरे। बबलू बोल रहे फिफ्टी के का बजट है, iPhone लेना है, अभी iPhone 14 ले लूं कि बीबीडी सेल तक रुक जाऊं कि 15 ले लूं? देखो मेरे भाई, बीबीडी सेल में आपको 50,000 में iPhone 15 तो देखने मिलेगा, लेकिन कुछ टाइम के लिए हो सकता है आप उसको परचेज नहीं कर पाए, फिर वो 55 में चला जाएगा, 57 में चला जाएगा। तो अभी फिलहाल 60 63 में मिल रहा है फ्लिपकार्ट के ऊपर, और ऑफर्स वगैरह लगा के आप जो है अराउंड 60 में उसको ले सकते हैं, 63 शायद उसका प्राइस है। तो अगर वो आप ले सकते हो, क्योंकि आपका कुछ पांच छह हजार रुपए एक्स्ट्रा जा रहा है, लेकिन अभी आपको वो मिल जा रहा है। बीबीडी सेल में भी आप ले पाएंगे, लेकिन फिर उस टाइम पे और कंफ्यूजन होगा आपको कि 15 लूं या 16 लूं, तो 16 फिर 80,000 का आएगा, फिर उसके बीच में आप कंफ्यूज करेंगे। तो अभी लेने का मौका अच्छा है, अभी जो ऑफर्स है डिस्काउंट है अच्छे, आप उसके लिए जा सकते हैं, लेकिन फिर भी आपकी मर्जी है। फहीमुल हसन बोलते हैं कि मेरा iPhone 14 Pro Max को ओवर हीटिंग होता है चार्जिंग की वजह से, तो मैं पीछे आइस पैक लगाता हूँ, इससे कोई नुकसान हो सकता है क्या? बिल्कुल इससे नुकसान हो सकता है, क्योंकि आइस जो है बहुत ज्यादा ठंडा होता है, वो भी आपके फोन के लिए नॉर्मल ऑपरेटिंग टेम्परेचर नहीं है। फोन गर्म हो रहा है, ऊपर से उसको आप इतना ठंडा कर रहे हो तो उसमें कंडेंसेशन वगैरह हो सकता है, अंदर पानी हो सकता है उसके अंदर, जिसकी वजह से कोई भी कंपोनेंट आपका खराब हो सकता है। तो बेटर है कि आप किसी फैन के सामने उसको रख दीजिए, टेबल फैन के सामने उसको रख दीजिए अगर ओवर हीट हो रहा है तो, या फिर हमारे पास एक एयर प्यूरिफायर है उसके ऊपर मैं रख देता हूँ फोन को, तो वो चार्जिंग के वक्त ओवर हीट नहीं होता है, ऐसा आप कर सकते हो। या फिर मैंने चार्जिंग प्रैक्टिसेस जो बताया उसको फॉलो कर सकते हो। जपनदीप बोलते हैं मैंने अपनी मम्मी को iPhone 13 लेकर दिया था बिग बिलियन डे सेल में, जब उनसे वीडियो कॉल करता हूं तो वॉइस कटी है, व्हाट्सएप पे भी देखा, फेस टाइम पे भी देखा, तो इसका सोल्यूशन क्या हो सकता है? सर्विस सेंटर में भी दिखाया, लेकिन इसका कोई सोल्यूशन निकल नहीं रहा है। तो मेक श्योर कि आपके मम्मी के फोन के अंदर वाईफाई असिस्ट जो है वो ऑफ है, आपके घर पे वाईफाई जो कनेक्शन है वो स्टेबल है और वाईफाई पे वो कॉल करे, या अगर बाहर है और iPhone 13 में फाइव जी भी है तो फाइव जी पे वो कॉलिंग करे। ये सारी सेटिंग सब प्रॉपर है कि आप देख लो, राउटर वगैरह भी आपका अच्छा है कि देख लो, क्योंकि iPhone के साथ काम करने के लिए अच्छा राउटर रखता है। ये मैंने जो हमारे इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर है उन्होंने भी मुझे बताया कि जिनके पास iPhone है और उनके घर में राउटर अच्छा नहीं है, उनके iPhone में इंटरनेट यूज करने में उनको दिक्कत आती है, क्योंकि पुराने सस्ते एंड्रॉइड फोन में पुराने वाले राउटर चल जाते हैं, लेकिन अब जब iPhone लेते हो तो राउटर भी आपका अच्छा होगा तो उसको सपोर्ट भी अच्छे से करेगा। जय खनेजा बोलते हैं मेरे चार्जर गुम गया है तो मुझे न्यू नहीं लेना है, वो महंगा है, तो कोई ऑल्टरनेट बताओ। न्यू एप्पल का नहीं लेना है आपको, दूसरा लेना है तो मैंने बहुत सारे चार्जर्स पे वीडियो बना के रखा है, जैसे स्पीगन का चार्जर है, जैसे एंकर का चार्जर है, ये सब हजार बारह सौ की रेंज में आ जाएंगे। सस्ता चाहिए तो बोट का ले सकते हो, तीन सौ चार सौ रुपए के बीच में आता है, वो भी आपका काम कर जाएगा। अनुभव बोलते हैं कि मुझे एक Laptop लेना है, कौन सा लूं, सैमसंग का Galaxy book 4 pro 360 लूं या एप्पल का मैकबुक प्रो M3 लूं? नॉर्मल यूज के लिए चाहिए, मूवीज देखना है, कौन सा बेस्ट रहेगा? देखिए मैं आपकी जगह रहता तो मैकबुक प्रो ही लेता। मैंने विंडोज भी यूज किया, ऐसे नहीं कि विंडोज खराब है, विंडोज भी अपनी जगह सही है, मैक भी अपनी जगह सही है। आपको यूज जो है लेकिन स्पेसिफिक विंडोज या मैक का नहीं है, इसलिए आप दोनों के बीच में कंफ्यूज हो। मैं आपकी जगह रहता तो मैक ही लेता, क्योंकि पांच साल, छह साल, सात साल, आठ साल आराम से आप उसको यूज कर सकते हैं, सेम कंडीशन में रहेगा, अच्छी परफॉर्मेंस देगा, आउटस्टैंडिंग बैटरी लाइफ देगा और इसकी बिल्ड क्वालिटी बहुत अमेजिंग है। और कभी आपको बेचने का दिल किया तो रीसेल वैल्यू भी आपको अच्छी मिलेगी और बहुत स्टेबल है मैक ओएस विंडोज के मुकाबले, आपको यूज करने में मजा आएगा। मैं आपकी जगह रहता तो मैक ही लेता। क्विक टेक बोलते हैं कि हाई वीडियो एडिटिंग के लिए मैकबुक और iPad में से कौन सा सही रहेगा, मेरा बजट एक लाख के आसपास है। देखो आपका बजट थोड़ा कम है, उसमें iPad में अच्छे स्पेसिफिकेशन आपको आ सकते हैं, लेकिन वीडियो एडिटिंग के लिए मैकबुक ही बेटर रहता है। कीबोर्ड वगैरह के साथ, ट्रैक पैड के साथ बहुत अच्छे से काम कर सकते हैं। हालांकि कीबोर्ड ट्रैक पैड आप iPad में भी लगा सकते हो, तो iPad प्रो लेना है तो उसके लिए आप जा सकते हैं। बाकी मैकबुक पे फाइनल कट प्रो है, iPad पे भी है। iPad में एक बेनिफिट भी है फाइनल कट प्रो में कि आप पेंसिल से भी कुछ चीजें उसके अंदर कर सकते हैं, तो iPad पे भी आपका काम हो जाएगा। लेकिन जनरली लोग जो है मैकबुक ही प्रेफर करते हैं और हमारे ऑफिस में भी हम मैकबुक पे ही ये काम करते हैं। रोजारियो बोलते हैं आपके रिकमेंडेशन से iPad प्रो M1 लिया था, बेस्ट डिसीजन था मेरा, चलिए अच्छी बात है, खुशी हुई मुझे। बोलते हैं आप 14 प्रो लूं या फिर 15 प्रो लूं, कंफ्यूज हूं, या फिर S24 ultra लूं, ये भी कंफ्यूजन है, कौन सा लूं। देखिए मैं iPad यूजर आप ऑलरेडी है, आपने देख लिया कैसा उसकी क्वालिटी है, क्या है उसका परफॉर्मेंस है, तो सेम चीज जो है iOS में भी आपको देखने मिलने वाली है। अगर आप उसके साथ इकोसिस्टम बनाना चाहते तो iPhone आपके लिए बेटर रहेगा और दोनों में से 15 प्रो ही बेटर रहेगा, 14 प्रो नहीं। आपके पास बजट है, पैसा है तो ले सकते हैं 15 प्रो। रही बात S24 ultra की, तो आपको एंड्रॉइड साइड पे कुछ रखना है, चलो यहाँ पे iPad OS चल रहा है, एक एंड्रॉइड फोन भी मैं रखना चाहता हूँ, तो उसके लिए भी आप जा सकते हैं, but iPhone will be a better choice क्योंकि साथ में दोनों बहुत अच्छे से काम करते हैं। एजुकेशन ऑफ चिल्ड्रन बोल रहे हैं iPhone परचेस किया है लेकिन नेटवर्क प्रॉब्लम बहुत आ रहा है, नेटवर्क सेटिंग को रीसेट भी किया है लेकिन कुछ फर्क नहीं पड़ रहा है, सोल्यूशन बताइए। देखिए कभी कभी क्या होता है, नेटवर्क आपने वाईफाई का बताया नहीं, वाईफाई में प्रॉब्लम आ रही है मोबाइल डेटा में। मैं यहाँ पे अज्यूम करता हूँ कि चलो दोनों में प्रॉब्लम आ रही है आपको, तो वाईफाई में प्रॉब्लम आ रही है तो जैसे मैंने बताया राउटर वगैरह सही है कि नहीं आप देखो, राउटर आपका अच्छा होना चाहिए, इंटरनेट कनेक्शन जो सर्विस प्रोवाइडर का है वो अच्छा होना चाहिए, स्पीड अच्छी होनी चाहिए उसकी, अपलोड डाउनलोड सब कुछ। दूसरे फोन पे भी आप चेक करो। और अगर मोबाइल नेटवर्क का प्रॉब्लम है आपको तो आप जो है दूसरा सर्विस प्रोवाइडर ट्राई करो, क्योंकि होता क्या है किसी किसी एरिया में जियो अच्छा चलता है, किसी में एयरटेल अच्छा चलता है, इसलिए मैंने दोनों रखे हुए, क्योंकि कनेक्टिविटी अपने को हमेशा चाहिए। कहीं जाता हूँ कभी जियो चल रहा है तो जियो पे बात कर लिया, काम कर लिया, कभी एयरटेल चल रहा है तो एयरटेल पे। तो ये चीज आप करके देख सकते हैं। मनीष बोलते हैं कि मैं आपका हर वीडियो देखता हूँ, मैं यूरोप में रहता हूँ, माल्टा में, ट्वेल्व प्रो मैक्स है मेरे पास, साइड लोडिंग कैसे करूँ, ये फ्री ऑफ चार्ज है क्या, ये इसके लिए कुछ पैसे देने पड़ेंगे और कौन से ऐप्स कहाँ मुझे मिल सकते हैं। देखिए साइड लोडिंग क्या है, बेसिकली आप ऐप स्टोर के अलावा कहीं और से भी एप्लीकेशंस अपने iPhone में डाउनलोड इंस्टॉल करके उसको रन कर सकते हो। ये वेबसाइट्स पे हो सकता है, ये थर्ड पार्टी ऐप स्टोर्स पे होता है। अभी ये जो है थोड़ा सा नया है, इसके ऐप स्टोर्स वगैरह धीरे धीरे डेवलप होंगे और वेबसाइट्स पे भी जिन लोगों ने ऐप्स डाल के रखे हैं वो आप डाउनलोड इंस्टॉल कर सकते हैं। अभी फिलहाल इसका इकोसिस्टम साइड लोडिंग वाला बहुत ज्यादा बड़ा नहीं है। रही बात ये फ्री ऑफ चार्ज है यानी तो बिल्कुल फ्री ऑफ चार्ज है, यूरोप वाले उसको यूज कर सकते हैं। रीजन आपका यूरोप होना चाहिए और यूरोप में ही आप रहना चाहिए। और यहाँ पे आप बोलते हैं कि पीसी के लिए नेसेसरी है क्या, तो बिल्कुल पीसी के लिए नेसेसरी नहीं है, सीधा आपके फोन से जो है आप ये काम कर सकते हैं। बस केयरफुल रहना कि कोई गलत एप्लीकेशन आपके फोन में ना आ जाए जिससे आपकी कुछ प्राइवेसी वगैरह के ऊपर खतरा हो जाए। देवदास बोलते हैं कि 12 प्रो मैक्स iOS 16 पर चलाना है और अभी 16.7.2 पे हूँ, बट 7.6 का अपडेट जो है वो उसका ऑप्शन नहीं आ रहा, सीधा 17 का आ रहा है, तो कैसे करूँ। देखिए क्या होता है, जब आप बहुत देर तक ऐसे पुराने iOS पे रहते हो और उसको अपडेट नहीं करते हो, उस टाइम पे जब अपडेट आता है तो बाद में वो ऑप्शन ही हट जाता है और उसके बाद जो है सीधा आपको iOS 17 का ही अपडेट मिलेगा। तो OTA के जरिए से आप iOS 17 पे ही जो है आपको जाना पड़ेगा, दूसरा अपडेट आपको मिलेगा नहीं। दूसरी बात ये बोलते हैं कि स्टॉप कैसे करूँ चार्जिंग को जब वो वायर्ड एप्पल कारप्ले से कनेक्टेड है, क्योंकि वायरलेस नहीं है आपके पास, तो कुछ एडाप्टर्स आते हैं जिससे आप अपने कारप्ले को वायर्ड वाले को वायरलेस भी कर सकते हो, वो वाला कर लो तो बेटर रहेगा, क्योंकि वायर्ड कारप्ले है तो चार्ज होता ही रहेगा आपका फोन। अजीत पांडा बोलते हैं कि आपका iOS वीडियो थोड़ा लेट क्यों आता है जबकि बाकियों का आठ घंटे पहले आ जाता है, आप थोड़ा जल्दी बनाने की कोशिश कर सकते हो क्या भाई? देखिए बिल्कुल आपका क्वेश्चन सही है, दुरुस्त है, लेकिन आप एक चीज सोचिए कि दो टाइप के iOS अपडेट्स आते हैं, एक आते हैं बेटा अपडेट्स, एक आते हैं स्टेबल अपडेट्स। अब बेटा अपडेट्स में क्या होता है, अभी क्योंकि ये बेटा अपडेट्स जो है इसमें कुछ ज्यादा नया नहीं रहता है, तो मैं आराम से जो है दिन में इसका वीडियो बनाता हूँ, अगले दिन वीडियो बनाता हूँ, रात में जो है साढ़े ग्यारह, बारह बजे, ग्यारह बजे इस टाइम पे अपडेट आता है। उस टाइम पे ऑफिस आना भाग के फिर यहाँ पे अपने स्टूडियो के सेटअप में वीडियो बनाना जो है बहुत ज्यादा डिफिकल्ट हो जाता है। इसलिए जो स्टेबल वर्जन का iOS होता है बड़ा वाला, जैसे 17.4.1, अभी 17.5 आने वाला है, तो ये अपडेट जो है मैं रात में भी आकर चाहे बारह बजे चाहे एक बजे दो बजे मैं रातों रात उसको रिलीज कर देता हूँ, ताकि आप में से मैक्सिमम लोग जो अपडेट करने वाले हैं उनको वो अपडेट के बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन टाइम पे मिल जाए। लेकिन बेटा अपडेट्स के लिए फिर हमेशा फैमिली लाइफ डिस्टर्ब, नींद खराब, घर वाले भी बोलते हैं भाई कहाँ जा रहा है ग्यारह बजे उठ के, ऑफिस आओ, ऑफिस में अचानक बैठ के जो है काम करना शुरू कर दो, और देखने वाले उसको उतने लोग होते नहीं है, बेटा अपडेट्स उतने लोग करते नहीं है। इस वजह से मैं अगले दिन करता हूँ, और अगले दिन करने पे भी जितने जो हमारे सब्सक्राइबर्स है जो इंटरेस्टेड है एक्चुअली जेन्युइनली iOS के अंदर वो उसको देखते ही है, तो क्यों आके बेकार में जो है रातों रात बनाना। बाकी आप हमारी वीडियो के लिए आठ घंटा रुकते हो उसके लिए thank you so much. Zeeshan Tamboli बोलते हैं best quality MagSafe case brands बताइए। तो देखिए आप जो है रिंग के लिए जा सकते हैं, मुझे बहुत अच्छे लगते हैं उनके केसेस। उसके बाद आप जो है केस्टिनो के लिए जा सकते हैं, उनके भी केसेस जो है बहुत अच्छे हैं। नया जो अल्ट्रा इंपैक्ट केस है वो भी बहुत अच्छा है उनका। टोटेम के लिए भी आप जा सकते हैं, उनके भी केसेस अच्छे हैं। ये तीन ब्रांड जो है अभी फिलहाल मैं रिकमेंड भी करता हूँ। इनके साथ जो है मैंने वीडियोस भी बनाए हुए हैं, वो वीडियोस के अंदर मेरा एक लिंक और आपको कूपन कोड भी मिल जाएगा, जिससे आपको टेन परसेंट, किसी में फिफ्टीन परसेंट, किसी में ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट भी देखने मिल जाएगा, किसी में एटीन परसेंट देखने मिलेगा। ये बेस्ट केसेस जो है मेरी तरफ से आपके लिए रिकमेंडेड है। बाकी वीडियोस को गौर से देखना क्योंकि उनमें भी कुछ कुछ केसेस ऐसे होते हैं, चलो भाई पीला पड़ रहा है, कुछ पड़ रहा है, तो मैं आपको बता देता हूँ क्लियरली, उस हिसाब से आप लेना। ओपी डेटर का क्वेश्चन है, बोलते हैं iPad टेन जनरेशन अभी लेना चाहिए, इलेवन जनरेशन का वेट करना चाहिए, नेक्स्ट फाइव ईयर्स तक चलाना। अभी आपको टेन जनरेशन ही लेना पड़ेगा क्योंकि एप्पल ने iPad के इवेंट में इलेवन जनरेशन जो है वो रिलीज नहीं किया है। अभी टेन जनरेशन पे अच्छी डील भी है, पांच हजार रुपए एमआरपी भी ऑफ हो गया है और आपको डिस्काउंट मिलेगा, अच्छे कीमत में ये iPad आपको मिल सकता है, इसके लिए आप चाहिए। टेक्निकल लैड बोलते हैं, एक फोन से वीडियो रिकॉर्ड करता हूँ, दूसरे में एडिट करता हूँ, तो ट्रांसफर करने में वीडियो क्वालिटी ड्रॉप हो जाती है। काइन मास्टर मॉड यूज करो तो उसमें और ड्रॉप हो जाती है। कोई अच्छी ट्रिक बताओ जिससे क्वालिटी ना गिरे, एक्सपोर्ट करने के टाइम पे क्वालिटी सेम रहे और वाटरमार्क भी ना रहे। देखो मेरे भाई, हर चीज जो है फ्री में तो आप हमेशा इस्तेमाल नहीं कर सकते। अगर कोई एप्लीकेशन पेड है, आप उसका मॉड डाउनलोड करते हो, क्वालिटी ड्रॉप होने वाली है। आप एक फोन से दूसरे फोन में ट्रांसफर करते हो, कौन सा फोन है, क्या iPhone है, एंड्रॉइड है, कुछ आपने बताया नहीं, सब मुझे अभी गेस वर्क करना पड़ेगा। तो क्या कर सकते हैं आप, ये दोनों फोन की जगह जो एक iPhone आप रखिए, iPhone में आपकी शूटिंग भी हो जाती है, आपकी वीडियो एडिटिंग भी हो जाती है, हम भी पहले वैसे ही किया करते थे, और आपको जो है दो फोन का खर्चे की जगह एक फोन में आप ज्यादा पैसा डाल के बेटर क्वालिटी का फोन ले सकते हैं। रही बात, बहुत सारे ऐसे एप्लीकेशन है, आप रील्स में देखिए बहुत सारे यूट्यूबर्स और इंस्टाग्रामर्स जो है बनाते हैं कि ये एप्लीकेशन फ्री है, वो एप्लीकेशन फ्री है, उसमें से कोई ट्राई कीजिए। बहुत अच्छे अच्छे एप्लीकेशन अभी आए हैं जिसमें वाटरमार्क भी नहीं लगता, वीटा एप्लीकेशन है और भी बहुत कुछ है, इसमें वाटरमार्क नहीं लगता और फ्री भी है और आपको ये मॉड वगैरह डालने की जरूरत नहीं पड़ेगी। मोहम्मद अहमद बोलते हैं, एक दोस्त ने नथिंग फोन टू ए लिया है, उसको चार्जर कौन सा दिलाओ समझ नहीं आ रहा, सैमसंग का एटीन वॉट का चार्जर इस्तेमाल कर रहा है, मैंने मना किया फोन मत लो, फिर भी ले लिया, घटिया फोन है, कंट्रोल जी से iPhone ट्वेल्व मिल जाएगा उसको। ठीक है, उसकी मर्जी, अब घटिया फोन लेना है नहीं लेना उसकी मर्जी है। बाकी रही बात चार्जर की, तो वही कंपनी का चार्जर वो ले सकता है जिसका उसका पास फोन है, वही उसको बेस्ट चार्जिंग जो है स्पीड देगा। ऐसे बहुत सारे फोन होते हैं वो अपने पर्टिकुलर उनकी कंपनी के चार्जर से ही जो है बेस्ट स्पीड देते हैं, तो उनको नथिंग का ही चार्जर जो है आप दिला दीजिए, वही बेटर रहेगा उनके लिए। दर्शन बोलते हैं कि फिफ्टीन प्रो मैक्स यूएसए वाला है, रिलेटिव को बोला था लेके आने के लिए, बैटरी नाइनटी परसेंट हो गई है, सब रूल फॉलो करता हूँ, सर्विस सेंटर जाना चाहिए क्या, साइकिल काउंट एटी एट परसेंट है। देखिए बैटरी हेल्थ आपके फोन की गिरने वाली है, आप यूएसए से लाओ, आप पाकिस्तान से लाओ, आप बांग्लादेश से लाओ, आप सऊदी अरब से लाओ, आप यूएई से लाओ, कहीं से भी लाओ, बैटरी हेल्थ फोन की गिरने वाली है मेरे भाई। बैटरी हेल्थ एक परसेंट गिरेगी तो आप सर्विस सेंटर पहुंच जाएंगे, तो सर्विस सेंटर वाला आपको वापस घर पे पहुंचा के आ जाएगा। बैटरी हेल्थ आपके फोन की गिरने वाली है, एंड्रॉइड फोन हो iPhone हो, iPhone में दिखाता है, एंड्रॉइड फोन में दिखाता नहीं है। हजार बार मैंने आप लोगों को समझाया कि बैटरी हेल्थ जो है, बैटरी बनी किससे है, केमिकल से है ना, चार्ज होल्डिंग कैपेसिटी कम होगी। ईवी गाड़ी लोगे ना उसकी भी बैटरी आपको चेंज करनी पड़ेगी, नॉर्मल गाड़ी लोगे ना उसकी भी बैटरी आपको चेंज करनी पड़ती है। ऐसे iPhone की बैटरी भी आपको चेंज कभी ना कभी करनी पड़ेगी, लेकिन नाइनटी नाइन परसेंट पे नहीं। शाकिर कुरैशी बोलते हैं टू थाउजेंड ट्वेंटी फोर में iPhone टेन आर लेना कैसा है, two fifty six GB twenty thousand five hundred rupees बोल रहे हैं सूरत जनता मार्केट में। मेरे भाई किसी भी मार्केट में बोलने दो, कहीं का भी बोलने दो, दुबई का बोलने दो, iPhone टेन आर के लिए बीस हजार पांच सौ रुपए ज्यादा है आज के टाइम के हिसाब से। अपडेट आएगा नहीं आएगा वो भी बीच में जो है डोल रहा है, शायद उसको iOS eighteen का अपडेट मिलने वाला है, लेकिन फिर भी मैं आपको बता रहा हूँ, मतलब वो अपना लाइफ साइकिल खत्म कर चुका है फोन, अभी उसके लिए बीस हजार रुपए डालना बिल्कुल वर्थ it नहीं है, आप बेटर फोन के लिए जाइए। शुभम अरोरा बोलते हैं बैटरी सेक्शन में जहां पे लास्ट चार्ज लिखा आता है उसके नीचे ऐसा लिखा आ रहा है कि charging was hold due to iPhone temperature. तो मेरे भाई सिंपल सी बात है, आपके फोन का टेम्परेचर ज्यादा बढ़ चुका है, उसको सेफ रखने के लिए चार्जिंग को होल्ड पे डाल दिया, यानी कि आपका फोन अब चार्ज नहीं होगा जब तक कि आपका फोन ठंडा ना हो जाए। खान इरशाद बोलते हैं जिस फोन पर सॉफ्टवेयर अपडेट नहीं आता उसके बैंकिंग एप्लीकेशन वर्क नहीं करते, ये अच्छी बात नहीं है। एप्पल वालों को इस इशू के बारे में आपको बताना चाहिए और कुछ सोल्यूशन उनको लाना चाहिए। हर पांच साल पे नया iPhone लेना पड़ेगा। मेरे भाई देखो, पांच साल छह साल iPhone पे अपडेट आती है, छह साल तो आती ही आती है, पांच साल भी आ जाती है किसी किसी फोन पे, तो ये बहुत ज्यादा होता है। और रही बात बैंकिंग एप्लीकेशन चलना नहीं चलना, मैं इसको जस्टिफाई नहीं कर रहा, लेकिन एक बात बताता हूँ मैं आपको, ये एप्पल का डिसीजन नहीं है कि आपके फोन पे बैंकिंग एप्लीकेशन नहीं चलेगा, ये बैंक का डिसीजन है, क्योंकि बैंक रिस्क नहीं लेना चाहते। एप्पल तो सिक्योरिटी अपडेट्स पुश कर ही रहा है कि iOS 16 पे भी जो चल रहा है उसको भी मिले, अब 18 आ जाएगा तो 17 वाले को भी मिलेगा, लेकिन बैंक का डिसीजन है ना कि आप इसके ऊपर जो है बैंकिंग एप्लीकेशन हम सपोर्ट नहीं करने वाले। कल को आपके पैसे चोरी हुए कुछ है तो बैंक की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, एप्पल की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होती है। इसलिए बैंक ने ये डिसीजन लेकर रखा है ताकि आप लेटेस्ट iOS पे रहे। युवराज बोलते हैं कि iPhone 15 बहुत ज्यादा टाइम लेता है 90 से 100% चार्ज करने के लिए। तो मेरे भाई इसको ट्रिकल चार्जिंग बोलते हैं ना, आपके बैटरी को सेव करने के लिए ये चीज करता है वो। बैटरी खराब हो जाएगी आपकी अगर फुल स्पीड में हंड्रेड परसेंट चार्ज करेगा तो। सुखप्रीत बोलते हैं बिग बिलियन डेज सेल में iPhone लेना है वाइफ के लिए, वो अभी छोटा वीवो फोन यूज कर रहे हैं, फिफ्टीन ले लूं क्या या थर्टीन प्लस एप्पल वॉच लूं जो बीस बाईस हजार के बजट में आ जाएगी, दोनों में से कौन सा सही है? क्या आपकी वाइफ फिटनेस एंथुसियास्ट है, क्या वो उसको पहन के घूमने वाली है? अगर येस तो आप ये सोच सकते हैं। बाकी थर्टीन के मुकाबले फिफ्टीन बहुत बेटर है, बहुत ज्यादा उनको अलग एक्सपीरियंस आएगा, बहुत ज्यादा अच्छा लगेगा। और एंड्रॉइड से iPhone पे आ रही है तो अपना टाइप सी पोर्ट भी मिस नहीं करेंगे अगर उनके फोन में टाइप सी पोर्ट था तो। और बहुत ज्यादा अच्छा फोन है वो थर्टीन के मुकाबले, थर्टीन उसके सामने कहीं भी नहीं टिकता। रही बात एप्पल वॉच की, मैंने इसलिए बोला कि फिटनेस एंथुसियास्ट है कि नहीं, क्योंकि अगर वो नहीं है तो फिर वो उतना यूज भी नहीं करेंगे उसको, क्योंकि रोज एप्पल वॉच को आपको चार्ज करना पड़ेगा जो बीस बाईस हजार रुपए की आती है ना। सिर्फ अल्ट्रा वॉच ऐसी है जो कि वन एंड हाफ डेज चल जाती है, बाकी नॉर्मल एप्पल वॉच सिर्फ एटीन आवर्स चलती है। मैंने भी घर में जिसको भी दिया वो चार्जिंग की वजह से जो यूज करना छोड़ चुका है, सिवाय मेरे जो कि मैं यूज करता हूँ, बाकी कोई भी यूज नहीं करता, क्योंकि मैं थोड़ा साइकिल चलाता हूँ, थोड़ा बहुत जो है वॉक वगैरह करता हूँ, मुझे अच्छी लगती है। अब्दुल बसीत बोलते हैं मैंने दो हज़ार बीस में iPhone 11 लिया था और वन ट्वेंटी एट जीबी लिया था, अब उनको बार बार जो है आईक्लाउड स्टोरेज अपडेट करते रहना पड़ रहा है, मतलब बढ़ाते रहना पड़ रहा है, अपग्रेड करते रहना पड़ रहा है, और टू टेराबाइट तक ये आ चुके हैं, लेकिन अभी भी इनको जो है कभी कभी बस नहीं होता है। तो कौन सा फोन लेना चाहिए अभी? फोर्टीन प्लस लेना चाहिए, फोर्टीन प्रो लेना चाहिए, iPhone 15 Pro लेना चाहिए, या फिफ्टीन प्रो का फाइव वन टू लेना चाहिए, टू फिफ्टी सिक्स लेना चाहिए, ये बता रहे हैं। तो मेरे भाई आप जो है फाइव वन टू जीबी या वन टेराबाइट वाला iPhone ले लो, फोर्टीन सीरीज में मत जाओ, आपके पास पैसा है, मुझे ऐसा लग रहा है आपका कमेंट पढ़ के, आप फिफ्टीन सीरीज के लिए जाओ, फिफ्टीन प्रो, प्रो मैक्स ले लो, वन टीबी ले लो। उसके बाद भी अगर आपको स्टोरेज एक्स्ट्रा लग रही है तो आईक्लाउड में पैसे नहीं डालते हुए आप एक पेन ड्राइव रख सकते हैं, एसएसडी रख सकते हैं, उसमें आप जितना चाहे उतना बैकअप बना सकते हैं और उससे आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। और वो सिर्फ फिफ्टीन सीरीज में ही हो सकता है क्योंकि इसमें टाइप सी पोर्ट है। मुझे बोलते हैं क्या Turbo sim wala iPhone लेना सेफ है क्या? थर्टीन प्रो मैक्स चालीस हजार रुपए का मिल रहा है और ऐसे iPhone सस्ते मिलते हैं, आपकी क्या राय है? बिल्कुल भी नहीं लेना चाहिए, इसमें सॉफ्टवेयर अपडेट से फिर से वो Turbo sim निकल जाता है और ये चोरी के फोन होते हैं बेसिकली, यूएस वगैरह से लेके आते हैं, कैरियर लॉक लग जाता है, फिर उसमें Turbo sim वगैरह लगा के यूज करते हैं। तो ऐसी चीज क्यों लेना है, जितनी चादर है उतना पैर फैलाओ, खुश रहो, अच्छी चीज लो। फराज बोलते हैं मैं आपके चैनल का रेगुलर व्यूअर हूँ, ओल्डर iPhone की बैटरी वीक हो जाती है, परफॉर्मेंस वैसी रहता है, लेकिन ओल्डर एंड्रॉइड फोन की परफॉर्मेंस जो है वो घट जाती है पर बैटरी अच्छी रहती है, ऐसा क्यों? देखो परफॉर्मेंस अगर दे ही नहीं रहा है फोन, खराब हो गई उसकी परफॉर्मेंस, तो ये सबसे बड़ा सिग्नल है कि बैटरी वीक हो चुकी है। आपको लग रहा है कि बैटरी लाइफ उतनी मिल रही है, लेकिन परफॉर्मेंस में जब वो लैग करना शुरू हो जाता है और थक जाता है फोन, तो ये समझ लेना कि उसकी बैटरी खराब होगी। तो एंड्रॉइड फोन की भी बैटरी खराब होगी, iPhone की भी बैटरी खराब होगी, बट iPhone में अगर वो परफॉर्मेंस को कंसिस्टेंटली मेंटेन करके रख रहा है, क्योंकि पहले एप्पल के ऊपर एलिगेशन लगा, एप्पल पे फाइन भी लगी कि वो भी अपना परफॉर्मेंस गिरा रहा था, तो ये समझ जाना कि बैटरी वहां की भी खराब होगी। और एप्पल में बैटरी हेल्थ बाकी दिखाता है, एंड्रॉइड फोन में दिखाता नहीं, लेकिन परफॉर्मेंस खराब होने से आप समझ जाएंगे कि बैटरी भी वीक हो चुकी है। दूसरा बोलते हैं कि एप्पल ऑथराइज रीसेलर के पास या उनके सर्विस सेंटर में अगर हम iPhone की बैटरी रिप्लेस कराते हैं तो उस सॉफ्टवेयर या केमिकल के थ्रू बैटरी परसेंटेज हंड्रेड करते क्या? बिल्कुल भी नहीं करेंगे। एप्पल ऑथराइज रीसेलर है तो वो आपको बैटरी नहीं लगा के ही देंगे, क्योंकि बैटरी पे वारंटी भी होती है और वो बैटरी आप जब लगाते हो उसके बाद आपको कुछ प्रॉब्लम आता है तो वारंटी में आप क्लेम कर सकते हो। अगर वो बैटरी बूस्ट करके आपको दे देंगे, हंड्रेड कर देंगे एटी से, तो आप हफ्ते भर, दस दिन, बीस दिन या महीने भर में फिर उनके पास आ जाओगे एटी परसेंट बैटरी लेके। ऐसा वो कभी नहीं कर सकते, और ऐसा अगर करेंगे और पकड़े गए तो सर्विस सेंटर उनका छिन जाएगा। अब्दुल राफे बोलते हैं मैं एमबीबीएस का स्टूडेंट हूँ, मुझे iPad एयर लेना चाहिए, iPad प्रो लेना चाहिए, मैकबुक लेना चाहिए, आप सजेस्ट करो, बताओ मुझे कि मेरे लिए सबसे ज्यादा सही चीज क्या होगी। देखिए आपके जो कलीग्स है वो क्या इस्तेमाल करते हैं वो देखिए। iPad से अगर आपका काम हो जाता है तो iPad भी अच्छा है, उस पर आप नोट्स ले सकते हो, बहुत सारी चीजें कर सकते हो, बहुत सारे मेडिकल स्टूडेंट्स और डॉक्टर्स iPad यूज करते हैं। लेकिन मैकबुक जो एक प्रॉपर कंप्यूटर है, मैं अगर दोनों में से मुझे एक चूज करना होता तो मैं मैकबुक चूज करता iPad की जगह, क्योंकि ये मुझे कई ज्यादा पसंद है iPad के मुकाबले। लेकिन मेडिकल स्टूडेंट्स बहुत सारे जो है iPad भी प्रेफर करते हैं, तो आप उनके वीडियोस देखो इस टॉपिक के ऊपर, ज्यादा अच्छे से आपको समझ में आएगा, या फिर पूछो आप पर्सनली, आपके जो साथी होंगे साथ में पढ़ रहे होंगे उनको पूछिए तो वो भी आपको सही राय दे सकते हैं। E V M seven eight six ये बोलते हैं कि मेरा मानना है कि ए आई आई चिल्ला रहा है सैमसंग और बाकी कंपनीज, मैंने एस ट्वेंटी फोर अल्ट्रा लिया भी था लेकिन मुझे कोई भी चीज अच्छी नहीं लगी इसके अंदर, मतलब ए आई वाले फीचर्स, और अभी मैंने फिफ्टीन प्लस लिया है, सिक्सटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट है, फिर भी स्मूथ चलता है, मैं इससे खुश हूँ। लोगों को आप एनलाइटन करो, ये सब गिमिक्स है। देखो सारी चीजें, सारे ए आई फीचर्स गिमिक नहीं है, कुछ अच्छे हैं, लेकिन मैं सच बताऊं आपको, मेरे पास भी एस ट्वेंटी फोर अल्ट्रा है, हार्डली मैं एक भी उसका जो है ए आई फीचर यूज नहीं करा। वो सर्कल टू सर्च वगैरह थोड़ा बहुत अच्छा कभी कभार यूज करता हूँ, इसके अलावा कुछ नहीं। वो कॉल में लाइव ट्रांसलेट वगैरह कौन करेगा, पागल हो जाओगे आप करके देखोगे तो, उतना अच्छे से काम भी नहीं करता। तो आपकी बात सही है ये चीज। और एप्पल भी ए आई आई कर रहा है धीरे धीरे, अभी iPad के इवेंट में आप देखो, लेकिन वो डायरेक्टली वैसा इंप्लीमेंटेशन नहीं जैसे सैमसंग का है। तो मुझे देखना है कि iOS 18 में क्या लेके आता है, अगर सच में यूजफुल है जो डे टू डे लाइफ में आप यूज कर सके तब ए आई का मजा आएगा। ये सब चीजों में नहीं कि इंसान को छोटा बड़ा कर दिया कर दिया, ठीक है, अगर आप एडिटिंग करते हो वीडियो या कुछ ऐसी चीजें करते हो तो आपको मजा आएगा, लेकिन इतना भी पावरफुल नहीं है। उससे कई ज्यादा पावरफुल चीजें जो है अलग अलग एप्लीकेशन और अलग अलग वेबसाइट्स पे, जो कि किसी भी एंड्रॉइड फोन या किसी भी iPhone में चल जाएगी। मात्र इफेक्ट बोलते हैं एयरपॉड्स प्रो टू फ्लिपकार्ट में मिल रहा है, लेकिन मैंने ऑर्डर करके कैंसिल कर दिया सत्रह हजार का, क्योंकि वो सेलर डुप्लीकेट बेचता है, तो मैं एप्पल स्टोर या किसी रीसेलर से लूंगा, भले ही ज्यादा प्राइस में मिले तो अच्छी बात है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बोलते कि AirPods Pro 3 में स्क्रीन आने का कोई चांस है कि अगर इतना इन्वेस्ट करना है थोड़ा रुक के भी कर सकता हूँ, स्क्रीन वाला लूंगा मैं। ऑलरेडी मैं जेबीएल का फाइव थाउजेंड का हेडफोन यूज कर रहा हूँ, लेकिन इसमें कनेक्टिविटी इशू है। देखो एयरपॉड्स प्रो टू जो है जैसा है उससे सिमिलर ही AirPods Pro 3 जो है वो रह सकता है, स्क्रीन वगैरह आने का चांस नहीं, वो चाइनीज वाले एयरपॉड्स कोई है उसके अंदर जो है स्क्रीन आती है। और एक बात बताइए मुझे आपको, एयरपॉड्स में जो स्क्रीन है उसके अंदर उसमें तो कोई वीडियो चलती नहीं है, उसमें आप सॉन्ग को नेक्स्ट कर सकते हो, प्रीवियस कर सकते हो, जो कि अगर आपके पास एप्पल वॉच है तो उस पर भी कर सकते हो, फोन है तो उस पर भी कर सकते हो। आप जब फोन आपके हाथ में आपको लेना ही है या एयरपॉड्स का केस लेके ही आपको चेंज करना है तो फोन पे ही बंदा कर लेगा, क्योंकि आपके पास iPhone है तो उसके डिस्प्ले पे ही तो दिखाते रहता है ना कि यहाँ पे जो ट्रैक चल रही है, प्ले पॉज और forward reverse next track previous track सब तो मिल जाता है। तो एयरपॉड्स के ऊपर क्या जरूरत है उसकी। दीपक बोलते हैं कि मैं iPhone 14 Pro से 15 Pro Max पे जो है स्विच करूँ क्या, या फिर 16 Pro Max का इंतजार करूँ? 16 Pro Max का कितना कॉस्ट हो सकता है? 15 Pro Max 256 GB अभी एक लाख रुपए का दुबई में मिल रहा है और मुझे 70,000 मिल रहा है मेरे 14 Pro के ऊपर। इसकी बैटरी हेल्थ 97% पे है ऑलरेडी और इसकी वारंटी भी एक्सपायर हो चुकी है, तो क्या करूं मैं? देखिए तीस हजार रुपए एक्स्ट्रा डाल के आज के टाइम में 15 Pro Max 256 GB अगर आपको मिल रहा है सिर्फ 30,000 रुपीज डाल के, तो लेने में कोई हर्ज नहीं है। बाकी 16 Pro Max जो है डेफिनेटली 15 Pro Max से बेटर रहेगा। प्राइस तो वही रहेगा जो उसका 15 Pro Max वाला है, उससे पांच हजार रुपए दस हजार रुपए महंगा हो सकता है या सेम प्राइस होता है। जो कोई इतना प्राइस डालता है वो फिर पांच दस हजार रुपए का सोचता नहीं, वो ले सकता है। और आप भी मुझे लगता है ले सकते हो, दुबई में आप हो तो सस्ता ही आपको मिल जाएगा। रही बात क्या आपको रुकना चाहिए, तो मैं आपकी जगह होता तो रुकता, लेकिन ये ऑफर भी जो है बहुत अच्छा आपको मिल रहा है। इनक्रेडिबल टेक बोलते हैं, आप क्या यूट्यूब के अलावा कुछ और करते हो क्या? इनकम कितनी है यूट्यूब से, क्या स्टार्ट करना चाहिए यूट्यूब वीडियो बनाने के लिए? देखिए ये जो क्वेश्चन है आपका, इससे मैं एक चीज समझ रहा हूँ कि आपको क्यूरियोसिटी है कि क्या आप यूट्यूब चैनल स्टार्ट करके पैसे कमा सकते कि नहीं, अच्छा पैसा कमा सकते कि नहीं। तो सिंपल सी बात आपको बताता हूँ, यूट्यूब अगर आप करना चाहते हो पैसों के लिए तो मत करो। अगर आप सोचते हो कि मैं जॉब नहीं करूंगा, मैं बिजनेस नहीं करूंगा, मैं यूट्यूब करूंगा और पैसे कमाऊंगा उससे, तो फिर शायद आप कभी कर नहीं पाएंगे। यूट्यूब पे पैसा है, लेकिन पहले आप अपना पैशन अगर कुछ रहेगा आपका, आप एक ही टॉपिक पे या एक ही नीश के ऊपर हजारों लाखों वीडियोस बना सकते हैं, जैसे मैं बना सकता हूँ, तो उस केस में आप जो है कर सकते हैं यूट्यूब। और उसके बाद फिर पैसा जब आना है तो आएगा। लेकिन आप सोचेंगे यूट्यूब पे आऊंगा और मैं मेहनत करूंगा और इमीडिएट मुझे पैसा आना शुरू हो जाएगा, तो ये जो है ऑलमोस्ट नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है। मैं बोल रहा नहीं हूँ कि इम्पॉसिबल, लेकिन नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है, बहुत मुश्किल है ये। तो यही दोस्तों कहानी थी हमारे sunday qna की आज की। और आपको जो भी सवाल होगा दिल में आपके, आप मुझे पूछना चाहते हो sunday qna के लिए, अगले sunday qnA में जो मैं फीचर करूँ, तो आप नीचे कमेंट करके बता सकते हो। बाकी जो सवालों के जवाब मैं ऑलरेडी दे चुका हूँ वो मैं लेता नहीं, क्योंकि ऑलरेडी पिछले QnA के अंदर मैंने उसके जवाब दे चुके, तो उसको आप देख सकते हैं। वो QnA में भी आपको काफी नॉलेज मिलेगी जो हम ऑलरेडी बना चुके हैं। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद होगा। पसंद को लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.